नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 मई शनिवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सीकर के खाटू में अब लॉ एंड ऑर्डर व्यवस्था में सुधार होगा। यहां चौदहवीं बटालियन आरएसी पहाड़ी के करीब 60 कार्मिकों का मुख्यालय किया गया है। एडीजी विशाल बंसल ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। अतिरिक्त महानिदेशक पुलिस प्रशासन कानून व्यवस्था विशाल बंसल ने बताया कि चौदहवीं बटालियन आरएसी पहाड़ी की एक कंपनी का मुख्यालय रिजर्व बैंक जयपुर में किया गया था। वर्तमान में उक्त कार्य के लिए डी कंपनी नियोजित है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में नियोजन के बाद शेष बचे जाब्ते में से 60 कार्मिक, जिनमें एक प्लाटून कमांडर, नौ हेड कांस्टेबल आदि का मुख्यालय अग्रिम आदेश तक कस्बा खाटू जिला सीकर किया गया है। भविष्य में कंपनी का रोटेशन होने पर नई आने वाली कंपनी से भी इसी प्रकार की व्यवस्था जारी रहेगी। राजस्थान में भीषण गर्मी को देखते हुए आंगनबाड़ी केंद्रों में जिला कलेक्टर अवकाश घोषित कर सकेंगे। अवकाश के दौरान आंगनबाड़ी के बच्चों को उनके घरों पर ही पोषाहार वितरण किया जाएगा। इसे लेकर महिला एवं बाल विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मोहनलाल यादव ने आदेश जारी किए हैं। सचिव यादव ने बताया कि तेज गर्मी के चलते प्रदेश में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों में अवकाश के लिए जिला कलेक्टरों को अधिकृत किया गया है। इस संबंध में जिला उपनिदेशकों को निर्देशित किया गया है कि जिला प्रशासन से उक्त संबंध में चर्चा कर जिला कलेक्टर के निर्देशानुसार आंगनबाड़ी केंद्रों पर अवकाश के लिए कार्रवाई करें। राजस्थान में सभी 25 लोकसभा सीटों में सेवा मतदाताओं के लिए जारी हुए इलेक्ट्रॉनिकली पोस्टल बैलेट मिलने शुरू हो गए हैं। साल 2024 के लोकसभा चुनाव के तहत एक लाख चालीस हजार नौ सौ सात सेवा मतदाताओं को इलेक्ट्रॉनिकली पोस्टल बैलेट जारी किए गए थे, जिनमें से एक लाख बत्तीस हजार तीन सौ इक्यासी मतदाताओं ने इलेक्ट्रॉनिकली पोस्टल बैलेट डाउनलोड किए हैं। अब तक कुल उनहत्तर हजार सात सौ पिचानवे सेवा मतदाताओं के इलेक्ट्रॉनिकली पोस्टल बैलेट प्राप्त हुए हैं। इलेक्ट्रॉनिक सेवा मतदाताओं को ये पोस्टल बैलेट भारत निर्वाचन आयोग के electronically transmitted postal ballot management system ETPBS के द्वारा भेजे गए हैं। राजस्थान में नशाखोरी पर प्रभावी नियंत्रण के लिए पुलिस मुख्यालय के निर्देशन में गत 15 मई से संचालित विशेष अभियान में सभी जिलों में प्रभावी कार्रवाई करते हुए बड़ी तादाद में मादक पदार्थों की जब्ती करते हुए इनकी तस्करी से जुड़े अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस महानिदेशक उत्कल रंजन साहू ने बताया कि इस विशेष अभियान के तहत अब तक प्रदेश भर में 445 प्रकरणों में 476 व्यक्तियों को गिरफ्तार करते हुए चौंतीस दशमलव नौ सात करोड़ रुपए के मादक पदार्थों को जब्त किया गया है, जिसमें मादक पदार्थों के उद्गम स्रोत पर भी कार्रवाई की गई है। राजस्थान की चर्चित आईएएस टीना डाबी को अब नई पोस्टिंग दे दी गई है। टीना डाबी का तबादला ईजीएस राजस्थान जयपुर के पद पर हुआ है। इससे पहले टीना डाबी जैसलमेर की जिला कलेक्टर थी, जो मैटरनिटी लीव पर थी। बता दें कि टीना डाबी जुलाई 2023 से मैटरनिटी लीव पर थी, वहीं अब अवकाश की अवधि समाप्त हो गई है।
आईएएस डाबी को बेटा हुआ है। उन्होंने मैटरनिटी लीव पर जाने के दौरान सोशल मीडिया पर पोस्ट डाली थी, जिसमें उन्होंने जैसलमेर के लोगों को उनके काम के दौरान मिले प्यार और समर्थन के लिए धन्यवाद दिया था। जिस वक्त टीना डाबी जैसलमेर की जिला कलेक्टर थी, उस समय प्रदेश में ashok gehlot की सरकार थी। झुंझुनू पुलिस ने शनिवार को दो बदमाशों का जुलूस निकाला। पुलिस ने बदमाशों को करीब आधे घंटे तक शहर के बीचों बीच घुमाया, हाथ भी जुड़वाए। कोतवाल पवन चौबे ने बताया कि बदमाशों ने झुंझुनू के किसान कॉलोनी निवासी प्रॉपर्टी कारोबारी संदीप बालोदा को 19 व 20 मई को गैंगस्टर संपत नेहरा और रोहित गोदारा के नाम से व्हाट्सएप फोन कर डेढ़ करोड़ रुपए की फिरौती मांगी थी। पैसे नहीं देने पर गोली से मारने की धमकी दी थी। इस मामले में झुंझुनू निवासी अशोक डूकिया और चूरू जिले के नेशन के रहने वाले राजेश को गिरफ्तार किया गया था। दोनों को कोतवाली थाना से लेकर गांधी चौक होते हुए एक नंबर रोड स्थित बीडी के अस्पताल तक जुलूस निकाला। जयपुर में आज ज्वेलर्स एसोसिएशन 2024-26 के चुनाव के लिए मतदान किया जा रहा है। जनता कॉलोनी स्थित जन उपयोगी भवन में ज्वेलर्स एसोसिएशन जयपुर के लिए वोटिंग जारी है। इस दौरान वॉइस ऑफ ज्वेलर्स टीम के कमल जिंदल ने बताया कि ज्वेलर्स एसोसिएशन के लिए केवाईसी बड़ा मुद्दा है। डेढ़ सौ से 200 लोगों का स्वर्गवास हो चुका है, वो भी मेंबर बने हुए हैं, उनका भी वोट डल जाता है, इसे रोकना है। इस चुनाव में 30 प्रत्याशी मैदान में हैं, इनमें से 15 कार्यकारिणी सदस्यों का चुनाव किया जाएगा। एसोसिएशन के कुल 7045 सदस्य वोट कर रहे हैं। दोपहर एक बजकर बीस मिनट तक कुल 40% वोटिंग हुई। अब तक कुल 2800 लोगों ने वोट दिए। मतदान शाम 6 बजे के बाद मतगणना की जाएगी। राजसमंद में भीषण गर्मी का दौर जारी है। नौतपा की शुरुआत के साथ सुबह से ही तेज तपन का एहसास शुरू हो रहा है। सुबह 8 बजे से ही लोगों को पसीने छूटने लगे व गर्मी से बचते देखा गया। गर्मी के कारण सुबह के समय प्रमुख पर्यटन स्थल राजसमंद झील की नौ चौकी पाल पर सन्नाटा देखा गया। पर्यटन स्थल नौ चौकी पाल पर जहां सुबह के समय पर्यटकों की भीड़ रहती है, वहीं आज सुबह सन्नाटा रहा। यहां के गार्डन में भी सन्नाटा रहा। तेज तपन से बचाव के लिए शहरवासियों ने झील के पानी में गोते लगाए और गर्मी से राहत महसूस की। टोंक जिले से हज पर जाने वाले हज यात्रियों को मदीना में बनी हुई टोंक की रुबात भवन में नहीं ठहराए जाने की शिकायतें मिली है। हज यात्रियों को टोंक से जारी किए गए रुबात के इजाजतनामे को मदीना में बनी रुबात के जिम्मेदारों ने अमान्य करार दे दिया। गौरतलब है कि हज यात्रियों की उड़ान का समय जयपुर के सांगानेर एयरपोर्ट से गत 23 मई को तीन बजकर पचपन मिनट पर था। ये हज यात्री मध्य रात मदीना में टोंक की अपनी रुबातों में पहुंचे। जैसे ही बस रुबात पहुंची और उनके कागजात जांचे गए तो इनके इजाजतनामों को मानने से इनकार कर दिया। थके हुए हाजी, जिनमें बुजुर्ग और महिलाएं समेत बच्चे भी थे, उनको काफी परेशानी का सामना करना पड़ा।
राजस्थान में अलवर शहर के जय कॉम्प्लेक्स मार्केट में शनिवार को एक गारमेंट की दुकान के बेसमेंट में अचानक आग लग गई, जिससे लाखों रुपए इसका सामान जलकर राख हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार दुकान से धुआं निकलता देख आसपास के दुकानदारों ने इसकी सूचना दुकान मालिक एवं अग्निशमन विभाग को दी। पाली में तेज गर्मी पड़ रही है, पारा सैंतालीस डिग्री को पार कर गया है। लोगों की आस्था ऐसी कि भगवान के लिए एसी कूलर और पंखों की व्यवस्था कर दी गई है। पाली शहर के कई मंदिरों में इस तरह की व्यवस्थाएं की गई हैं। गर्मी के अनुसार पोशाक और भोग में भी बदलाव किया गया है। पाली के लाखोटिया महादेव मंदिर के पुजारी नटवर लाल भट्ट ने बताया कि पाली में मार्च से ही गर्मी पड़ने लगती है। गर्मी का दौरा जून जुलाई तक चलता है। सीकर के नवलगढ़ रोड इलाके में रेस्टोरेंट में शॉर्ट सर्किट होने से आग लग गई। आग के चलते रेस्टोरेंट के बाहर अब लगा बिजली का मीटर और बोर्ड सहित अन्य सामान जल गया। सूचना मिलने के बाद दो दमकल मौके पर पहुंचे, जिन्होंने करीब 10 मिनट में आग पर काबू पाया। दमकल गाड़ी ड्राइवर नरेंद्र कुमावत ने बताया कि आग नवलगढ़ रोड पर एक्सप्रेस रेस्टोरेंट में लगी, जहां शॉर्ट सर्किट होने से मीटर और दुकान के नाम का बोर्ड जल गए। इसके साथ ही तार भी जल गए। सूचना पर दो दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। करीब 10 मिनट की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। जोधपुर शहर में एक तरफ पेयजल किल्लत के चलते लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ खुद जलदाय विभाग ही लापरवाह बना हुआ है। इसकी बानगी शनिवार को बासनी मधुबन क्षेत्र में देखने को मिली। यहां पर जलदाय विभाग के एयर वाल्व से पानी लीकेज होने की वजह से हजारों लीटर पानी बर्बाद हो गया। सुबह से पानी सड़क पर बहता रहा, लेकिन जलदाय विभाग के जिम्मेदारों ने सुध नहीं ली। दोपहर तक यही क्रम चलता रहा। इसके चलते यहां से हजारों लीटर पानी बर्बाद होकर बह गया। झालावाड़ के मनोहर थाना व्यापार संघ व ग्राम वासियों ने भीषण गर्मी में अघोषित विद्युत कटौती के विरोध में जिला कलेक्टर के नाम उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि समस्या का निस्तारण नहीं होने पर तीन दिन बाद अनिश्चितकालीन बाजार बंद कर आंदोलन किया जाएगा। इस भीषण गर्मी में मनोहर थाना कस्बे में रात दिन कटौती की जा रही है। इसके चलते कस्बे वासियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। राजस्थान में अलवर जिले के एनसीआर में आने के बाद परिवहन विभाग द्वारा तीन लाख सत्तर हजार से अधिक वाहनों का रजिस्ट्रेशन रद्द किया जा चुका है। अलवर क्षेत्र के परिवहन अधिकारी सतीश चौधरी ने बताया कि एनसीआर में जारी मोटर व्हीकल एक्ट के तहत पुराने वाहनों के रजिस्ट्रेशन रद्द किए जा रहे हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।